हेलो दोस्तों, cook with shilpa में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे एक कटोरी चावल से पूरे परिवार के लिए खीर। ये बहुत टेस्टी बनती है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कटोरी बासमती टुकड़ा लिया है, जिसे हमें तीन से चार बार पानी से धोना है। आप अपने रेगुलर जो भी चावल है वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने धोकर ले लिया है और कुकर में डाला है। और अब उसी कटोरी से डालेंगे चार कटोरी पानी। रेगुलर हम जिस तरह से चावल पकाने के लिए पानी डालते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा पानी डालना है। साथ ही डालेंगे एक चम्मच सेंधा नमक। आप अपना रेगुलर नमक डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर उसके बाद कुकर का ढक्कन हमें बंद करना है और तीन सीटियाँ आने तक इसे पकाना है। इसे हमने तीन सीटियाँ आने तक पकाया है और चावल जो है बहुत अच्छे से पककर तैयार है। ये देखिए। अब हम गैस पर रखेंगे कढ़ाई और उसमें डालना है आधा लिटर दूध। दूध डालने से खीर को बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब डालेंगे एक कटोरी चीनी यानी शक्कर। जिस कटोरी से चावल लिए हैं उसी कटोरी से हमें शक्कर भी लेनी है। साथ ही डालेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स, काजू और बादाम जिसे बारीक पीस कर लिया है। और डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। इसे उबलने देते हैं। अच्छे से उबलने के बाद हमें इसमें डालना है जो चावल हमने पका कर रखे हैं वो डालेंगे। आप चाहे तो चावल को पहले ही मैश करके डालिए या फिर इस तरह से डालने के बाद खीर को पकाते हुए उसे मैश कीजिए। तो यहाँ पर मैं पहले डाल रही हूँ, उसके बाद मैश करूँगी। तो इसे मिक्स करते हुए हमें पकाना है इस दूध में। ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए और चावल जो है बहुत अच्छे से मैश होकर पकने चाहिए। थोड़ा टाइम लगता है लेकिन इसे मिक्स करते हुए पकाइए। ये देखिए कुछ टाइम के बाद इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं। चावल जो हमने इसमें डाले थे वो अच्छे से मैश होकर तैयार है। एक आध गुठली अगर बची है तो उसे भी आपको इस तरह से मैश करना है। ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है खीर को। चावल भी बहुत अच्छे से मैश होकर तैयार है। अब हम इसमें एक और चीज़ डालेंगे जिससे खीर को बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो एक बड़ा चम्मच भर के हमें इसमें डालनी है मलाई। दूध के ऊपर जो मलाई आती है गर्म करने के बाद वो मलाई हमने इसमें डाली है। साथ ही डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर। मलाई ज़रूर डालिए, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है खीर में। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो घी डाल सकते हैं और इलायची पाउडर से भी इसे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये दोनों चीज़ें हमें अच्छे से अब खीर में मिक्स करनी है। तीन से चार मिनट का टाइम लग जाएगा इसे मिक्स होने में। मीडियम फ्लेम पर आप इसे कंटिन्यूसली मिक्स करते रहिए ताकि इसका फ्लेवर जो है खीर में बहुत अच्छा आएगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर मलाई और इलायची पाउडर इसमें बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। ये देखिए, और खीर का टेक्सचर भी आप देख सकते हैं कैसा दिख रहा है। ये अभी थोड़ी सी गाढ़ी है। अगर आपको पतली खीर चाहिए तो आप थोड़ा और दूध इसमें डाल सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही गाढ़ी चाहिए तो ऐसे ही रखिए। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच फिर से घी।
और फिर उसके बाद हमें इसे ढककर पकाना है पाँच से छः मिनट के लिए लो फ्लेम पर। और घी जो हमने इसमें डाला है उसे मिक्स नहीं करना है, ऐसे ही रहने देना है। पाँच से छः मिनट के बाद गैस को बंद कर दीजिए और ये देखिए खीर जो है बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी एक कटोरी चावल से पूरे परिवार के लिए खीर यहाँ पर बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं पूरी कढ़ाई भरकर खीर यहाँ पर बनी है। बहुत ही टेस्टी बनती है। इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जो घी हमने ऊपर डाला था वो अच्छे से खीर में मिक्स हो जाएगा और खीर को बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो आप इस तरह से ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। ना ही यहाँ पर हमें चावल भिगो कर रखने हैं, ना ही चावल को पीसना है। बहुत ही सिंपल तरीका है और बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। तो तैयार है गर्मा गर्म चावल की खीर, जिसे आप प्लेट में लीजिए, घी डालिए और गर्मा गर्म खाइए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। और मिलते हैं नए वीडियोस के साथ। Thanks for watching.